नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। हाथरस घटना को लेकर एक तरफ जहां देश में गम व गुस्सा है, आक्रोश है, वहीं इस मामले का सच जानने के लिए एसआईटी का कार्यकाल 10 दिन बढ़ा दिया गया है और UP सरकार ने Supreme Court में रिक्वेस्ट की है कि Supreme Court की निगरानी में सीबीआई इस मामले की जांच करे। लेकिन नेता और सियासतदान हैं कि मानते नहीं, वो राजनीति कर रहे हैं। राजनीतिक दलों और नेताओं का गांव में पहुंचना जारी है और बीजेपी के नेता जो हैं वो भी बयान देने से बाज नहीं आ रहे हैं। ये हैं बीजेपी के बाराबंकी के नेता रंजीत श्रीवास्तव। इनका कहना है कि सोशल मीडिया पे सब कुछ है और लड़की ने बुलाया होगा, ऐसी लड़कियां जो है वो बाजरे, अरहर या गन्ने के खेत में या झाड़ियों में या जंगल में या नाले में ही क्यों मरी मिलती है, धान और गेहूं के खेत में क्यों नहीं मिलती हैं। आखिरकार वो ये कह करके क्या कहना चाहते हैं? वो ये साबित करना चाहते हैं कि लड़के और लड़की में आपस में रिश्ते थे और वो बाजरे के खेत में उसने बुलाया होगा, किसी ने देख लिया होगा, फिर ऐसा कुछ हुआ जो नहीं होना चाहिए था। सुनिए नेताजी को।
लड़की ने लड़के को बुलाया होगा बाजरे के खेत में, चूंकि प्रेम प्रसंग था, सब बातें सोशल मीडिया पर भी हैं, चैनलों पर भी आ चुकी हैं, पकड़ ली गई होगी। अक्सर यही होता है खेतों में। ये जितनी लड़कियां इस तरह की मरती हैं, ये कुछ ही जगहों पे पाई जाती हैं। ये गन्ने के खेत में पाई जाती हैं, अरहर के खेत में पाई जाती हैं, मक्के के खेत में पाई जाती हैं, बाजरे के खेत में पाई जाती हैं, ये नाले में पाई जाती हैं, झाड़ियों में पाई जाती हैं, जंगल में पाई जाती हैं। ये धान के खेत में मरी क्यों नहीं मिलती हैं? ये गेहूं के खेत में मरी क्यों नहीं मिलती हैं? इनकी मरने की जगह वही है और कहीं पे घसीट के नहीं ले जाई जाती हैं। कोई इनको घसीट के ले जाके देखता नहीं कि इनको घसीट के ले जाया गया। तो आखिर ये घटनाएं इन्हीं जगहों पर क्यों होती हैं? ये पूरे देश स्तर पर जांच का विषय है, मैंने गलत नहीं कहा है, लेकिन लड़की दोषी नहीं है, लड़के।
तो जैसा कि आपने सुना, अब जब ये सोशल मीडिया पे वायरल हुआ तो फिर जो NCW यानी कि राष्ट्रीय महिला आयोग हैं, उनकी अध्यक्ष रेखा शर्मा ने इसको रीट्वीट करते हुए लिखा कि बीजेपी नेता को आदिम और बीमार मानसिकता का माना जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि वह किसी भी पार्टी का नेता कहलाने के लायक नहीं है और मैं उन्हें नोटिस भेजने जा रही हूँ।
तो रंजीत श्रीवास्तव जो हैं ये बाराबंकी में नगर पालिका परिषद के चेयरमैन बताए जा रहे हैं। बात सिर्फ रंजीत श्रीवास्तव या दूसरे दल के नेताओं की नहीं है। आखिरकार इतने संवेदनशील मामले में हम जो है क्यों नहीं संवेदनशीलता और गोपनीयता, किसी की मान मर्यादा का ध्यान रखते हैं। बलिया के विधायक है सुरेंद्र सिंह, उन्होंने भी लड़कियों को ही संस्कारवान बनाने की सीख दी थी। विनय कटियार ने कहा था कि लड़की से रेप हुआ ही नहीं। और बहुत सारे नेता हैं जो Supreme Court के एक्स जस्टिस हैं मार्कंडे काटजू, उन्होंने भी इससे रिलेटेड एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि भूख के बाद सेक्स की ज़रूरत होती है, आ, बेरोजगारी की वजह से ऐसा हुआ, उनका इंडिकेशन ऐसा है। योगी सरकार के एक मंत्री भी बोले, लेकिन बोलने से पहले सौ बार सोचिए कि जो आप बोल रहे हैं उसका जो पीड़ित पक्ष है उस पे कितना नकारात्मक असर होगा। इसलिए ऐसे शब्दों से नेताओं को भी बचना चाहिए जिससे किसी की भावनाएं आहत हो। लेकिन नेता हैं, राजनीति करते हैं, तो भला वो बोलने से कैसे चूकेंगे। ये बात अलग है कि उनने उनके बोलने से पार्टी का ही नुकसान होता है, फिर भी वो नहीं मानते। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना।